Love the touch, but never love the feeling.
इस वाले कंटेंट पर भी आप लोगों के काफी कमेंट्स आ चुके हैं कि आपको एक कंपैरिजन वीडियो चाहिए boAt Airdopes Atom तिरासी का boAt Airdopes Atom इक्यासी के साथ। हालांकि दोनों अलग अलग कैटेगरी के true wireless earbuds हैं। एक में आपको मिल जाएगा प्रॉपर इन ईयर डिजाइन के earbuds, दूसरा आपको मिलने वाला है हाफ इन ईयर डिजाइन के earbuds. लेकिन आप लोग कमेंट्स आए थे तो हमने सोचा कि आपका कंफ्यूजन है इस वीडियो के थ्रू बिल्कुल दूर कर दें। सारी हम करेंगे टेस्टिंग प्रॉपर तरीके से। दोनों में जो स्पेसिफिकेशन है ऑलमोस्ट आप बोल सकते हैं सिमिलर आपको मिलने वाले हैं। सब हम टेस्टिंग करेंगे ताकि वीडियो के एंड तक पहुंचते पहुंचते सब देखने के बाद फाइनली आप डिसाइड कर पाएं कि जो आपका कंफ्यूजन है कि इसको ऑप्शन में रखना चाहिए कि इसको क्लियर हो जाएगा। So hope you like this one, and if you're new to our channel, kindly subscribe our channel, hit the like button, comment, share as much as possible so we can make more good stuff for you all. So let's get started. यहां पर हम सबसे पहले एक बार नजर डाल लेते हैं दोनों के बेसिक डिफरेंसेस पर। Here you can see comparing the boAt Airdopes Atom eighty-three with the Atom eighty-one. दोनों में ही आपको ब्लूटूथ वर्जन फाइव पॉइंट थ्री मिलेगा। दोनों में ही आपको I P X five water and splash resistant feature के साथ थर्टीन एम एम के डायनेमिक ड्राइवर्स मिलेंगे। साथ ही में दोनों में ही आपको एस बी सी और ए सी कोडेक का support, instant wake and play technology और साथ ही में आपको दोनों में ही ई एन एक्स टेक्नोलॉजी मिलने वाली है। टोटल आपको चार माइक्स मिलेंगे, दो दो earbuds आपको दोनों earbuds से मिलने वाले हैं दोनों earbuds में। और साथ ही में आपको दोनों में ही dedicated gaming mode, beast mode भी मिल जाएगा। बैटरी की बात करेंगे, लगभग आपको दोनों में ही पांच से छह घंटे का प्ले टाइम मिलेगा ऑन अ सिंगल चार्ज। और earbuds को आप लगभग फुली चार्ज कर सकते हैं चार से पांच बार यूजिंग the charging case. और साथ ही में दोनों में ही आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाएगा। और दोनों का ही प्राइस है अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह सौ रुपए। तो यहाँ पर आपने देखा दोनों के जो स्पेसिफिकेशंस बिल्कुल आपको सेम मिलने वाले हैं, कोई खास डिफरेंस नहीं दिया गया स्पेसिफिकेशंस पार्ट को लेके। और जो प्राइस पॉइंट है थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट होता रहता है। और अगर आप boat की ऑफिशियल वेबसाइट से परचेज करते हैं दोनों का अप्रॉक्सीमेटली तेरह सौ रुपए के आसपास, बारह सौ के आसपास ग्रैब कर सकते हैं। ऑफर्स आती है, डील्स आती है, सारे के सारे मैंने लिंक्स दे दी है डिस्क्रिप्शन में, एक बार आप चेकआउट करके इनका करंट प्राइस भी चेक कर सकते हैं। फीचर्स आपको यहाँ पे दोनों में ही ऑलमोस्ट सेम मिलने वाले हैं। बात करेंगे दोनों के लुक एंड फील की और बिल्ड क्वालिटी की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों में ही आपको जो केस है काफी कॉम्पैक्ट मिलने वाला है। Atom तिरासी में आपको मिलने वाला है मैट फिनिश का केस, इक्यासी में आपको मिल जाएगा यहाँ पे ग्लॉसीनेस का केस। एंड फ्रंट में आपको दोनों में ही boat की ब्रांडिंग के साथ एक बैटरी इंडिकेटर लाइट मिल जाएगी। नीचे आपको टाइप सी का पोर्ट मिलने वाला है। प्लास्टिक क्वालिटी आपको दोनों की ही अच्छी मिलने वाली है, उसको लेकर मुझे कोई दिक्कत नहीं लगी। डिसेंट आपको प्लास्टिक क्वालिटी मिल जाएगी। दोनों ही कॉम्पैक्ट केस है, लेकिन जो Atom इक्यासी है थोड़ा बहुत और कॉम्पैक्ट बोल सकते हैं, आपको मिनी साइज डिजाइन का केस दिया गया है।
लेकिन पोर्टेबिलिटी पार्ट को लेकर दोनों में से आपको किसी में इशू नहीं आने वाला है। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे दोनों का जो लॉक दिया गया है केस का, आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक ऐसे बंद हो जाता है। मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत और प्रॉमिसिंग लॉक देना चाहिए था। जो यहाँ पे हिंजेस दिए गए हैं थोड़े लूज दिए गए हैं, ऑटोमेटिक ऐसे बंद हो जाते हैं। यहाँ पे थोड़ी इंप्रूवमेंट देनी चाहिए दोनों ही earbuds के केस को लेके। और बड्स की बात करेंगे, दोनों में ही यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं स्टेम शेप के earbuds, लेकिन Atom तिरासी में आपको यहाँ पे इन ईयर डिजाइन के earbuds मिलने वाले हैं, इसमें आपको ईयर कप्स मिलने वाले हैं। और Atom इक्यासी में आपको ऐसा कोई ईयर कप्स नहीं मिलने वाले हैं, ये प्रॉपर हाफ इन ईयर डिजाइन के earbuds हैं। लेकिन look and feel, plastic quality दोनों की आपको बिल्कुल बढ़िया मिलने वाली है, उसको लेके कोई दिक्कत नहीं लगी। प्रॉपरली अगर आप कानों में दोनों को ही प्लेस करते हैं तो आप पे डिपेंड करता है, मेनली आप हाफ इन डिजाइन के earbuds कंसिडर करना चाहते हैं कि इन ईयर डिजाइन के earbuds कंसिडर करना चाहते हैं। लेकिन प्रॉपरली अगर आप कानों में प्लेस करेंगे गिरने के चांसेस नहीं है, दोनों में आपको अच्छा सिक्योर फिट मिल जाएगा। Atom इक्यासी में हालांकि आपको ऐसा कोई ईयर कप्स नहीं है, लेकिन कानों में प्रॉपर तरीके से लटक जाते हैं, पूरा पैक नहीं करते लेकिन लटकते अच्छे तरीके से हैं। अगर आप हैवी वर्कआउट्स करते हैं, काफी लाइट वेट earbuds है, गिरने के चांसेस नहीं है। दोनों में आपको सिक्योर फिट मिल जाएगा, उसको लेकर कोई दिक्कत नहीं लगी। Atom तिरासी में भी अगर आप प्रॉपर ईयर कप्स लगाएंगे अच्छा आपको सिक्योर फिट मिल जाएगा। और साथ ही में आपको दोनों में मिलने वाले हैं touch controls, you can play, pause, answer call, reject call, track change कर सकते हैं, वॉइस असिस्टेंट फीचर एक्टिवेट कर पाएंगे, dedicated beast mode, gaming mode दिया गया उसमें एंटर कर पाएंगे टच कंट्रोल्स के थ्रू। लेकिन दोनों में आपको यहाँ पे वॉल्यूम का ऑप्शन नहीं दिया गया है, वॉल्यूम आपको मोबाइल फोन के थ्रू ही कंट्रोल करना पड़ेगा, इसको आप ध्यान में रखिएगा। और अगर हम बात करेंगे दोनों के gaming एक्सपीरियंस की, यार दोनों में ही आपको मिलने वाला है बीस्ट मोड, दोनों में आपको अप्रॉक्सीमेटली पचास मिली सेकंड के आसपास लेटेंसी मिलने वाली, बिल्कुल जस्टिफाइड है। मुझे दोनों में ही लगभग पचास से साठ मिली सेकंड के आसपास लेटेंसी लगी। इन ऑडियो एक्सपीरियंस आपको दोनों में ही लाउड और क्लियर मिल जाएगा, आप पता कर पाएंगे एनिमीज कहां से, लेफ्ट से कि राइट से। gaming पार्ट को लेके मैं दोनों को ही इक्वली रखूंगा, मुझे ज्यादा खास डिफरेंस नहीं पता चला gaming पार्ट को लेके। आप दोनों में से किसी को भी प्रेफर कर सकते हैं, mainly for good gaming experience. अब हम बात करेंगे music एक्सपीरियंस, bass एक्सपीरियंस और calling एक्सपीरियंस की। दोनों में ही यहाँ पे आपको मिलने वाला है थर्टीन एम एम के डायनेमिक ड्राइवर्स। लाउडनेस आपको दोनों में बढ़िया मिल जाएगी, फुल वॉल्यूम पे आप डेफिनेटली सुन सकते हैं बिना किसी डिस्टॉर्शन के। जो वोकल्स की क्लैरिटी है, डिटेलिंग है, जो ट्रेबल्स है, आप बिल्कुल दोनों में ही प्रॉपर मिलने वाले हैं, उसको लेके मुझे कोई दिक्कत नहीं लगा। मेनली अगर आप music को कंपेयर करेंगे, अब आप पे डिसीजन मैटर करता है पर्सनली कि आप हाफ ईयर डिजाइन के earbuds कंसिडर करना चाहते हैं कि इन ईयर डिजाइन के earbuds, लेकिन music आउटपुट आपको दोनों में ही बढ़िया मिलने वाला है, उसको लेकर यहाँ पे डिटेलिंग पार्ट से लेके कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया है। लेकिन अगर हम बात करेंगे bass की, अगर आप प्योरली bass लवर है, आपको bass से कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है, तो आप साफ साफ आपको बेटरमेंट मिलेगी, प्रॉपर आपको पंचनेस सराउंडिंग इफेक्ट्स मिलने वाले हैं Atom तिरासी में as compare to Atom eighty one. इसमें आपको ज्यादा खास bass इफेक्ट्स नहीं मिलने वाले, इसमें आपको डिसेंट बोल सकते हैं, कभी कभी लग सकता है कि हाँ सॉफ्ट सॉफ्ट bass इफेक्ट्स आ रहे हैं, लेकिन Atom तिरासी में आप बोल सकते हैं साफ साफ एक दो कदम आगे है bass पार्ट को लेके as compare to Atom eighty one. यहाँ पे ये डिफरेंस दिया गया है आउटपुट को लेके, bass पार्ट को लेके पर्टिकुलरली। बात करेंगे calling की, हालांकि दोनों में आपको चार चार माइक्स मिलने वाले हैं, मतलब दो दो माइक्स आपको दोनों earbuds से मिल जाएंगे with environmental noise cancellation feature. Outdoor condition की आप कॉल रिकॉर्डिंग सुन लीजिए दोनों earbuds के थ्रू।
हाँ दीक्षा, क्या चल रहा है?
कुछ नहीं, बस ब्रेकफास्ट रेडी कर रही थी।
अच्छा अच्छा। अरे अभी मैंने एक कंपैरिजन वीडियो बना रहा हूँ boAt Airdopes Atom eighty one का और boAt Airdopes Atom eighty three का।
हाँ,
अभी मैं तुमसे ना आउटडोर कंडीशन में बात कर रहा हूँ Atom eighty one से, तो तुम्हें मेरी आवाज कैसी आ रही है?
आवाज़ तो क्लियर है, काफ़ी क्लियर है, लाउडनेस भी अच्छी है।
अच्छा। बैकग्राउंड नॉइस एक्टिविटीज,
हाँ, पता चली, लेकिन कोई खास मैटर नहीं कर रही है, मतलब calling में।
वोकल्स कैसे हैं इसके, लाउडनेस, क्लैरिटी?
वोकल्स भी अच्छे हैं, क्लियर है।
अच्छा अच्छा, अब मैं तुम्हें ना Atom eighty three से कॉल करता हूँ, बताना कौन सा बेटर है।
ओके।
हाँ दीक्षा, अभी मैं ना Atom eighty three से बात कर रहा हूँ सेम आउट ऑफ कंडीशन में। अब तुम्हें मेरी आवाज़ कैसी आ रही है?
आवाज़ तो एग्जैक्टली समझ में आ रहा है क्या बोल रहे हो, लेकिन वोकल्स एटी वन के ज़्यादा क्लियर लग रहे थे। लाउडनेस उसमें उतनी ही है जितनी उसमें भी थी, लेकिन वोकल्स उसके ज़्यादा क्लियर थे।
अच्छा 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 अच्छा, क्लैरिटी मामले में एटी वन ज़्यादा क्लियर था वोकल वाली।
हाँ, इसमें भी बैकग्राउंड एक्टिविटी इतनी मैटर नहीं कर रही, लेकिन वोकल्स उसके ज़्यादा क्लियर थे।
अच्छा अच्छा, तो तुम्हारे हिसाब से एटी वन बेटर है कि एटी थ्री?
और इसमें एटी वन ज़्यादा बेटर है, इसमें विंड नॉइज भी थोड़ी समझ में आ रही है।
अच्छा अच्छा, ठीक है दीक्षा, thank you.
हाँ, ओके बाय।
तो यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग सुन के आपको एक ओवरव्यू मिल गया होगा किसकी calling बेटर है, और साफ साफ यहाँ पे आपको बेटरमेंट मिलने वाली है calling पार्ट को लेकर Atom eighty one में as compare to Atom eighty three. दोनों में जो बैकग्राउंड नॉइस है काफी ज्यादा कैंसिल कर लेते हैं, जो इनेक्स टेक्नोलॉजी अच्छी तरीके से वर्क करती है दोनों की ही, लेकिन जो क्लैरिटी है वोकल्स पार्ट को लेकर जब आप बात करेंगे सामने वाला बिल्कुल क्लियरली फोकस तरीके से आपको सुन पाएगा बेटरमेंट में Atom eighty one में as compare to Atom eighty three. ये आपको एक ओवरव्यू मिल गया होगा calling टेस्ट देख के। ये तो हो गए सारे के सारे डिफरेंसेस, मैंने आपको सब बता दिया कौन किस में आगे है कौन किस में पीछे है एंड ऑफ the day. लेकिन अगर मुझसे पूछा जाए which one to opt for, sir यहाँ पे देखा जाए जो डिजाइन है वो पर्सनली आप पे डिपेंड करता है। कुछ लोग क्या इन्हें डिजाइन के earbuds कंसिडर करना चाहते हैं, उनको ये पसंद आता है ईयर कप्स के साथ, और कुछ लोगों को ईयर कप से इरिटेशन होती है तो ये हाफ इन डिजाइन के earbuds कंसिडर करते हैं। दोनों की बिल्ड क्वालिटी आपको बढ़िया मिल जाएगी, सिक्योर फिट आपको सही मिलने वाला है। और देखा जाए music पार्ट को लेके कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया दोनों में ही, लेकिन अगर आपको bass इफेक्ट से मतलब है तो भाई अगर आपको bass से मतलब है आप Atom eighty three की तरफ जा सकते हैं। लेकिन अगर आपको calling से मतलब है, आप ज्यादा calling करते हैं, music के साथ calling एंजॉय करना चाहते हैं, तो आप Atom eighty one की तरफ जा सकते हैं। gaming आपको दोनों में ही इक्वली मिल जाएगी। तो मैंने आपको एक्जैक्टली सब बता दिया किसमें क्या क्या है डिफरेंसेस, किस पर्सपेक्टिवली आप कौन सा कंसिडर कर सकते हैं, वहां पर डिसीजन मैटर करता है। मैंने आपको सारे के सारे डिफरेंसेस बता दिए दोनों के ही बिल्कुल प्रॉपर तरीके से। सारे के सारे लिंक्स भी दे दिए हैं डिस्क्रिप्शन में, वहां पे जाके आप चेकआउट करके इनको ग्रैब कर सकते हैं जो आपको प्रेफरेबल लगा। अभी भी आपको कुछ दिक्कत है, कुछ पूछना हो, कमेंट सेक्शन में पूछिए, I will try my best to help you out with that. So this was all about the comparison between the boAt Airdopes Atom eighty-three with the boAt Airdopes Atom eighty-one True Wireless Earbuds. Hope you like this one, and as I told you, if you're new to our channel, kindly subscribe our channel, hit the like button, comment, share as much as possible so we can make more good stuff for you all. Thank you for watching this one and see you in the next video. Thank you.